मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनपद Gorakhpur में गीडा के सेक्टर तेईस में प्रतिष्ठित उद्योग समूह मैसर्स अंकुर उद्योग लिमिटेड के अत्याधुनिक इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट का उद्घाटन किया। ये अत्याधुनिक इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट बयासी एकड़ क्षेत्रफल में फैला हुआ है, जिसमें पाँच सौ पचास करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। इसमें तीस मेगावाट का कैप्टिव पावर प्लांट भी क्रियाशील है। विश्व स्तरीय प्रौद्योगिकी वाले इस प्लांट से दो हज़ार लोगों को प्रत्यक्ष और पांच हज़ार लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिला है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उद्घाटन से पूर्व समूचे प्लांट का अवलोकन और निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संबोधित करते हुए कहा कि दो हज़ार सत्रह के पूर्व उत्तर प्रदेश में निवेश लाना चुनौतीपूर्ण था, कानून व्यवस्था बदहाल थी, कोई स्पष्ट नीति नहीं थी। आज उत्तर प्रदेश में निवेशकों और उनकी पूंजी की सुरक्षा की गारंटी है।
Gorakhpur वासियों को इस बात के लिए बधाई देता हूं कि होली के तत्काल बाद इतना अच्छा प्लांट यहां पर उपलब्ध हो गया है और यहां पर अब लोहे का उत्पादन होगा। I S O certificate प्राप्त होने के बाद हम सरकार की पॉलिसीज में भी तमाम व्यापक परिवर्तन करेंगे। दो प्रकार की, एक अगर क्वालिटी प्रोडक्ट है तो क्वालिटी प्रोडक्ट उत्तर प्रदेश के अंदर उसका उपयोग होना चाहिए, निजी क्षेत्र हो या सरकारी क्षेत्र हो। दूसरा, जो चोरी की स्टील बाहर।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल जनपद Gorakhpur में सांसद खेल महाकुंभ के पुरस्कार वितरण और समापन समारोह में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने राम नरेश राय जी और गंगा देवी जी की प्रतिमा का अनावरण किया। समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि खिलाड़ियों के साथ साथ छोटे बच्चों की भी प्रतिभा देखकर ये लग रहा है कि हमने क्वालिटी एजुकेशन पर भी काम किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि जिला, ब्लॉक और गांव में खेल के मैदान बनाए जाएं, इसमें मनरेगा के पैसे का इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खेल और खिलाड़ियों को लेकर गंभीर हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि उद्योगों के लिए Gorakhpur में जमीन खरीदी जा रही है। जो लोग पूर्वांचल छोड़कर चले गए हैं उनके लिए ये संभावनाएं हैं कि वो यहां आकर उद्योग लगा सकते हैं और रोजगार कर सकते हैं।